चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि कैसे आप जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन या ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं अपना Himachal Pradesh teacher ability test का, यानी hp tet का। तो वो जो फॉर्म है वो आप अपने मोबाइल से फिल कर पाएंगे, क्योंकि आजकल जैसे लॉकडाउन में है तो आप कहीं भी इधर उधर अगर नहीं जा पा रहे हैं तो आपको कैसे अपने फ़ोन से ही उसको अप्लाई करना है, तो वो आपको डिटेल यहाँ पे सारी देखने को मिलेगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल करें, ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले जैसे हम वीडियो को अपलोड करते हैं। तो दोस्तों hp tet का एग्ज़ाम जो फॉर्म है वो फिल करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के ब्राउज़र को ओपन करना होगा। ब्राउज़र के ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो आपको उस पर लिखना होगा hpbose.org.in। तो यहाँ पे आप जैसे इस वेबसाइट को ओपन करेंगे, Himachal Pradesh board of school education dot O R G है, तो ये आप, आपके पास फॉर्म फ़ोन में एप्लीकेशन खुलेगी। यहाँ पे आपको tet जून 2021, तो इसको ओपन करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। तो इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इसकी जो इंस्ट्रक्शंस है, गाइडलाइंस है, वो आपको देखने को मिलेगी कि आपका क्या क्या इसमें गाइडलाइन है। तो यहाँ पे मैं आपको इसकी कुछ बेसिक सी डिटेल और इसकी जो Eligibility है वो आपको बता दूं। Date of birth and is education board of class tenth certificate, आपकी जो इस पर आप नेम एंटर करोगे, फादर नेम है, मदर नेम है। इसके अलावा डेट ऑफ बर्थ है वो होनी चाहिए आपकी मैट्रिक सर्टिफिकेट में जिस तरीके से एंटर है। उसके अलावा एग्जामिनेशन फ़ीस की बात करें तो आठ सौ रुपये जनरल के लिए है और एंड it's सब कैटेगरी। इसके अलावा एक्सेप्ट पी एच एच। तो इसके अलावा बात करते हैं कि O B C, S T, S C, P H H category के लिए पाँच सौ रुपये अप्लाई। और इसकी जो ऑनलाइन और डेडलाइन की बात करें तो वो चौबीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से शुरू है, सॉरी तेरह छः दो हज़ार इक्कीस तक रात के बारह बजे तक ये जो लिंक है ओपन रहेगा विदाउट लेट फीस। इसके अलावा अगर आप इसके इससे लेट करते हैं, तेरह छः दो हज़ार इक्कीस के बाद करते हैं, तो चौदह छः दो हज़ार इक्कीस से अठारह छः दो हज़ार इक्कीस के रात बारह बजे तक आपको लेट फीस के साथ फॉर्म फिल करना होगा, जिसकी लेट फीस तीन सौ रुपये है। इसका मतलब है कि अगर कोई O B C, S C, S T से है तो उनको पाँच सौ प्लस एग्जामिनेशन फीस प्लस तीन सौ रुपये आपकी लेट फीस आठ सौ रुपये, और जनरल की आठ सौ प्लस तीन सौ ग्यारह सौ रुपये फॉर्म फिल करने के लगेंगे। इनके हिसाब जो है तेरह छः तेरह जून के बाद अप्लाई करते हैं। उसके बाद इसमें जो इसके अलावा ये कह रहा है कि आपका जो एग्ज़ाम जो रोल नंबर है, एडमिट कार्ड है, वो एग्ज़ाम से लगभग चार या हफ्ता भर पहले आपको पहुंचेगा। ऑनलाइन ही रहेगा ये भी, जिसको कि आपको डाउनलोड करके प्रिंट करना होगा, ये आपको बाई पोस्ट नहीं आएगा। तो ये आपकी जो है डिटेल है। इसके अलावा फॉर्म कैसे फिल करना है, फॉर्म फिल करने के लिए आपको जितनी भी आपसे फिल करने के लिए फॉर्म में चीज़ें पूछी गई है वो आपको फिल करनी है। इसके अलावा एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा, वो आपको नोट डाउन करना है। और अगले स्टेप की बात करें तो इसमें आपको फ़ोटो अपलोड करना होगा। जो फ़ोटो है वो आपका साइज़ होना चाहिए, तो जो आपका पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आप अपलोड करेंगे उसका साइज़ जो होना चाहिए वो होना चाहिए 15 के बी से ज़्यादा, पर 20 के बी से ज़्यादा ना हो। इसके अलावा बात करें जो आप सिग्नेचर अपलोड करेंगे उसका साइज़ होना चाहिए 10 के बी से ज़्यादा और 15 के बी से कम होना चाहिए। तो ये आपको कैसे रिसाइज़ करना है, आप जो फ़ोटो लेंगे कैमरे से वो ज़्यादा साइज़ का फ़ोटो होगा, तो उसको रिसाइज़ करने के लिए आपको कैसे करना है वो मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। आई सेक्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पर आपको देखने को मिलेगा, डिस्क्रिप्शन पे जाके देखने को मिलेगा, जिसका फ़ोटो रिसाइज़र के नाम से है वीडियो, तो आप इसको चेक करें। और जो फ़ोटो रिसाइज है वो आप घर से ही कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस की, इसको आप कर लें मार्क। मार्क करने के बाद अगर आप ऑलरेडी फॉर्म फिल कर चुके हैं इसमें तो आपको साइन इन पे क्लिक करना है। जब भी आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो आपको न्यू कैंडिडेट है तो आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। तो अभी हम यहाँ पे बात करेंगे रजिस्टर की। तो रजिस्टर पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे आपके पास ये पेज खुलेगा। इस पेज पे आपसे जो जो डिटेल पूछी जा रही है, खासकर जो स्टार आइटम है, star mandatory fields, form fill not be processed if all mandatory fields are not completed. Means कि अगर जितनी भी यहाँ पे स्टार आइटम है, ये स्टार है, तो वो अगर कोई फिल नहीं होती है तो आपका जो फॉर्म है वो नेक्स्ट स्टेप पे नहीं जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये ध्यान रखना है कि जो आपकी स्टार आइटम है वो मैंडेटरी है। तो date of birth must be entered in this format, ठीक है जी। Please do not prefix candidate name, father name and mother's name with this. तो अगर आप फादर मदर नेम इनपुट कर रहे हैं तो उसमें मिस्टर, मिस, श्री, श्रीमती, तो ये सारी चीज़ें ना लगाएं, डायरेक्ट आपको नेम एंटर करना है। तो यहाँ पे फर्स्ट है Aadhaar number, Aadhaar number enter करें। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट की लिस्ट है, तो यहाँ पे आपकी जो भी सब्जेक्ट है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करें। तो दोस्तों यहाँ पे सारी फील्डें ही मैंडेटरी है। तो यहाँ पे जो ईमेल आईडी की मैं बात कर रहा हूँ कि ये मैंडेटरी नहीं है, तो यहाँ पे जब आप सेव करते हैं विदाउट ईमेल आईडी, तो ईमेल आईडी के लिए ये एंटर करने के लिए कहता है, क्योंकि ये फिर आगे नेक्स्ट स्टेप पे प्रोसीड नहीं करता है, तो ईमेल आईडी भी कंपलसरी है। तो कोशिश करें कि जितनी भी यहाँ पे फील्ड है वो सारी आप फिल करें। उसके बाद आपको सेव करना है। सेव करने के बाद जैसे ही आप सेव करेंगे आपके पास ये पेज खुलेगा जहाँ पे आपको आपकी एप्लीकेशन नंबर दिया जाता है। इसके अलावा you have registered successfully, your application form will not be considered until your fee will not be verified by the board. तो ये आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है। रजिस्ट्रेशन होने के बाद अभी आपको क्या करना है, इसको आपकी जो फ़ी है वो आपने सबमिट करनी है। तो वो आपने कैसे करनी है, तो उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से विज़िट करना है टेट जून में। टेट जून में क्लिक करने के बाद इस पर आप करें, इसकी कंडीशन मार्क करें और साइन इन पे क्लिक करना है। अब साइन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी आपकी जो एप्लीकेशन आईडी है वो आपको यहाँ पे एंटर करनी है। एंटर करने के बाद डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे एंटर करना है और इस यहाँ पे आपको कैप्चा एंटर करना है। लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन कर जाते हैं आपके पास ये पोर्टल खुलेगा। यहाँ पे आपका जो फर्स्ट स्टेप है एक्टिव है, एक्टिव है, ऑनलाइन फ़ी पेमेंट इनएक्टिव है, प्रिंट application form इनएक्टिव है। तो यहाँ पे आपका अगर आप एडिट और मॉडिफाई कुछ करना चाहते हैं तो यहाँ से होगा। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है एडिट मॉडिफाई application form. उसके बाद है अपलोड फ़ोटोज़ एंड सिग्नेचर, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको स्टूडेंट फ़ोटो, स्टूडेंट सिग्नेचर, तो चूज़ फाइल यहाँ से करनी है। Upload size is 50 K B to 20 K B और upload size is 10 K B to 15 K B. तो ये साइज़ को आपने इस साइज़ में कैसे लाना है, आपका जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है और जो आपके सिग्नेचर है, तो उसका मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन पे आपको वीडियो मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके चेक कर लें और आई सेक्शन में भी दिया है। इसके अलावा जैसे आप यहाँ से अपना फ़ोटो और ये सारी चीज़ अपलोड कर देते हैं, आप ओके पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। नेक्स्ट आपका आता है ऑनलाइन पेमेंट का, तो आपकी जो भी कैटेगरी वाइज पेमेंट है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपके पास सामने आ जाएगी। आप ऑनलाइन इसको पे करेंगे और लास्ट ऑप्शन है आपके पास प्रिंट application form. तो अभी आप फ़ोन पे से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको प्रिंट करने की अभी ज़रूरत नहीं है, इसका आप पीडीएफ फ़ोन में ही डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है अपना जो ऑनलाइन hp tet का जो फॉर्म है अपने मोबाइल से फिल कर पाएंगे। इसके अलावा जैसे ही आपका रोल नंबर अपडेट हो जाता है एग्ज़ाम से लगभग पाँच सात दिन पहले, जितना दिन भी, तो वहाँ पे आपको आप, आपके नंबर और मेल आईडी पे मैसेज या मेल शो हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आप घर बैठे ही कैसे फ़ोन को आपके रोल नंबर को डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।